Hello friends, आज के वीडियो में हम लोग canara bank limited का एनालिसिस करने वाले हैं और उसी हिसाब से दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा। दोस्तों कैनरा बैंक के वीकली चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं प्राइस में continuously higher highs and higher lows का फॉर्मेशन हो रहा था और दोस्तों एक सौ पच्चीस के लेवल पे प्राइस को रेजिस्टेंस मिला और दोस्तों एक सौ पच्चीस के नीचे एक सौ बीस भी प्राइस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन गया है। और दोस्तों वीकली चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं प्राइस अभी एक सौ सत्रह के पास ट्रेड कर रहा है और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस ब्रेक कर देता है और इसके ऊपर सस्टेन करता है तब जो है फिर से प्राइस में स्ट्रॉन्ग अपमूव दिख सकता है। और दोस्तों वीकली चार्ट की तरह डेली चार्ट में भी हम लोग देख सकते हैं एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस का जो रेंज है ये प्राइस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन बन गया है। और दोस्तों एक सौ पच्चीस के ऊपर एक सौ अट्ठाईस प्राइस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बना हुआ है। डेली चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं एक सौ पाँच से एक सौ दस का जो रेंज है ये प्राइस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन बन गया है। इसी हिसाब से दोस्तों आप लोग देख सकते हैं एक सौ पाँच से एक सौ दस के लेवल से प्राइस को पहले भी सपोर्ट मिला है। इस हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस एक सौ पाँच से एक सौ दस के रेंज के पास आता है तब जो है प्राइस में फिर से स्ट्रॉन्ग बाउंस दिख सकता है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस एक सौ दस के पास आता है तब जो है लोअर लेवल पे स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के फिर से हायर लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और उसी हिसाब से दोस्तों एक सौ दस के ऊपर एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस का जो रेंज है ये बनने वाला है प्राइस के लिए फर्स्ट टारगेट। एक सौ पच्चीस के ऊपर एक सौ अट्ठाईस बनने वाला है प्राइस के लिए सेकेंड टारगेट। और दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस एक सौ अट्ठाईस का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस भी ब्रेक कर देता है, इसके ऊपर डेली बेसिस पे स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल फॉर्म करता है, तब जो है हम लोग हायर लेवल पे एक सौ अट्ठाईस के ऊपर एक सौ पचास से दो सौ के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। ये रहा दोस्तों canara bank limited का कंप्लीट एनालिसिस। आशा करता हूं आज का एनालिसिस आप लोगों को अच्छा लगा होगा। Thanks for watching the video.